जहिन, देखे, S-400 मिसाइल भारत में उसकी डिलेवरी चालू हो गई है इसके बारे में समझते हैं ये किस तरह टारगेट को हिट करता है और इसके एक रेजिमेंट में कितनी बैटरी होती है, कितनी लॉंचर होते हैं, कितनी ट्यूब और टोटल कितनी मिसाइले होगी और किस-किस एरिया को ये कवर करेगा रूस ने अपनी सेना में 2007 में S-400 मिसाइल को सामिल किया था ये हवा से आने वाली भी किसी भी खत्रे को मार के गिरा सकता है, 400 किलोमीटर दूर ही गिरा सकता है चाहें वो बैलिस्टिक मिसाइलों, क्रूज मिसाइलों, हेलिकॉप्टर, जहाज, ड्रोन, किसी भी तरह के aerial target को ये खतम कर सकता है 2018 में ब्लादिमीर पुतिन का भारत में जब दौरा हुआ तो उस दौरान भारत ने 40,000 क्रोड की लागत से S-400 Air Defense मिसाइलों को खरीदा था इसमें टोटल 5 रेजिमेंट को सामिल किया गया, 5 रेजिमेंट के लिए ये सौधा किया गया था एक रेजिमेंट जो है, एक मिसाइल की रेंज 400 किलो मिटर था, आगे पीछे दोनों 400 किलो मिटर तो हम लोग दो रेजिमेंट पाकिस्तान की और खड़ा करेंगे, दो रेजिमेंट चाइना की और खड़ा करेंगे कुछ ऐसे मिसाईल होते हैं जो बहुत नीचे तक उड़ के मारते हैं कुछ बहुत जादे हाइट में जाते हैं इसमें सबसे बढ़ा चीज जो होता है वो radar यह होता है surveillance radar यह radar बहुत ही बड़ा होता है size में यह radar 600 km दूर तक निगरानी रख सकता है लेकिन इसके मिसाईले मारने की छमता 400 किलो मीटर है तो देख तो लेगा आपको 2600 किलो मीटर पे और ये किसी भी तरह के स्टील्ट जहाज को देख सकता है ये अभी जो इसका एडवांस वर्जन है जो भारत को मिल रहा है वो दुनिया का सबसे तगड़ा स्टील्ट जहाज F-35 को भी पकड़ लेगा और F-22 को तो कईसे भी देख लेगा यानि इसके पर छूपना ना मुम्किन है 600 किलो मीटर से देख लेगा और जैसे 400 किलो मीटर के दायरा में आएंगे हमला कर देगा ये क्या करता है और सी टार्गेट को एक साथ देखता है एक साथ देखता है लेकिन ये हमला नहीं करता है जब देख लेता है कि ये 400 किलो मीटर के दायरे में आ गये तो ये बता देता है Fire Control Radar को अब मिसाइल को आदेश देती है ये निगरानी करेगा ये क्योंकि इसकी छमता बहुत दूर होती है 600 km तक निगरानी करेगा जैसे निगरानी हो गया ना कर देता है कि देख तुम इसको नजर रख हम बाकी को खोशते हैं तो यह स्वतंत्र है और fire control के लिए यह रडार होता है और यही आदेश देता है missile को जाके मारने के लिए जैसे य हाज आ रही है यहाँ पर missile आ रही है यहाँ ड्रोन आ रहा है तो क्या करेगा सबसे पहले यह रडार पकड़ लेगा सब को और यह बताएगा fire control रडार को अब fire control रडार सब पे नजर रख लेगा fire control रडार नजर रख लिया अब यह क्या करेगा इनको छोड़ देगा दूसर जाके मारा की नहीं मारा इसको देखने के लिए command post नाम का ये truck होता है इस truck के उपर receiver radar होते हैं ये देखते हैं सब कि मारा की नहीं निसाना ठीक लगा की नहीं लगा अगर नहीं लगा तो एक और missile मार देता है S-400 जब भी मारता है तो दो missile एक साथ मारता है एक ठोसे मीस होगा तो दूसरा वाला उसको हिट कर देता है इसके truck के अंदर से पूरा system है यही control करते हैं अगर मीस होगा है तो दुबारा मारेंगे लोग उसको किसी को बचने नहीं देंगे अब यहां एक slide में आप पूरा समझ देखिए यह सरवलांस रडार यह 600 km तक नजार रखेगा जैसे target में आएंगे यह क्या करेगा यह इसके अंदर बैठे लोग तुरत इसको command post को इसको दे देंगे fire control वाले को और यह लग जाएगा अब नए जहाज नए drone को ढूनने में क्योंकि इसने hand over इसको कर दिया यह आ पंदरा मेक की है 15 मेक का मतलता है 5 km प्रति सेकेड 25 एक सेकेड में पांच के उरसी नहीं है जो एक सेकेड में 2किलो मेटर भी जा सकता है अभी मैक्सिमम तीन मेक की जहाजे आई हैं यानि एक सेकंड में एक किलोमीटर तो सबसे तेज जहाज भी है न तो एक सेकंड में एक किलोमीटर जाएगा और ये एक सेकंड में पांच किलोमीटर जाएगा तो बचना तो ना मुंकिन है और रडार देख रहे हैं दुद्दू रखता है लगाईए इसको कोई बिजली उजली की जरूवत नहीं सारा चीज रखवे पर जनेटर और सब रखे हैं समया पर यह में रडार यहां से सिगनल छोड़ा आई पकड़ लिया इनको पकड़ लिया अब यह क्या करेगा कमांड भेजेगा इसको फायर कंट्रोल रडार को फायर कंट्रोल रडार मेसेज देगा मिसाइल को मिसाइल जाकि इसको हीट कर देगी जैसे मिसाइल इसको हीट करेगी यहां पर है कंट्रोल कमांड पोस्ट देखेगा हीट हो गया की नहीं वरना इसके रडार में दिखेगा चेक करेगा कि दुबारा तो नहीं दिख रहा अगर बच गया तो दुबारा मिसाइल मारेगा ब्लास्ट हो गया तो कोई दिक्कत ही नहीं तो कापी complicated system है लेकिन 5 मिनट के अंदर अंदर ये ready हो सकता है fire के लिए इसे कहीं भी ले जाए जा सकता है पहार पे लेज़े, ये बरफ में लेज़े ये गर्मी में लेज़े, ठंडी में कहियों लेज़े, ये कोई दिक्कत नहीं होता ये हर मौसम में ready हो सकता है अब इसमें समझते है कितने launcher, बैटरी ये सब चीज़े होते हैं देखिए इस ट्रक को कहते हैं launcher जो ट्रक दिख रहा है launcher हर एक launcher चार missile tube को carry करता है ये जो tube की तरह दिख रहा है इसे canister बोलते हैं canister जो होता है ये कभर होता है missile का जिससे की ले जाने में इसको जर्क में चोटना लगे या बरसात में खराब नहों बरसात में पानी घुसेगा हो सकता है कोई electronic system खराब हो जाए अब ध्यान से देखेंगे तो चार लॉंचर दिख रहा है एक दो तीन चार चार लॉंचर दिख रहा है अब बात समझे ध्यान से चार लॉंचर मिला कर जब कभी भी चार लॉंचर मिला दिया जाता है एक दो तीन चार चार लॉंचर मिला देते हैं तो उसे बैटरी कहते हैं ये टेकनिकल चीज आती है आर्टिलिरी के ध्यान समझेगा एक बैटरी में चार लॉंचर हो गए समझेगा संख्या तो इसे ही बढ़ गई अब आप से हम पूछते हैं ध्यान से दिखें यहां चार लॉंचर है तो यह भी एक बैटरी यहां भी चार लॉंचर है तो यह भी एक बैटरी टोटल आपको कितनी बैटरी दिखाई दी अब दिख गई दो बैटरी दिख गई कितनी बैटरी दो बैटरी दो बैटरी को जब एक साथ मिला देते हैं तो उसी को एक regiment कहते हैं या एक battalion कहते हैं तो एक battalion में total 2 battery हर बैटरी में 4 आपको launcher मिलते हैं हर एक launcher में आपको 4 missiles होती हैं अब इसको चन्फूज हो गया होगे इसको अच्छे सी इतमिनान से समझिए यहाँ पे जो एक रेजिमेंट होता है, एक रेजिमेंट में डो बैटरी होती है, हर बैटरी में चार लॉंचर होता है, और हर लॉंचर के अंदर चार मिसाइले होती है, एक रेजिमेंट दो बैटरी, हर बैटरी में चार लॉंचर, और हर एक लॉंचर में चार मिसाइले होती है, यानि और अबर आल हमको मतलब है मिसाइलों से, कि एक रेजिमेंट में कितनी मिसाइल होगी, तो चलिए हम लोग मिसाइल निकालते हैं, तो एक रेजिमेंट में डो बैटरी है, एक रेजिमेंट में डो बैटरी है, और एक बैटरी में चार लांचर, एक बैटरी में चार लांचर, तो बताइए, दो बैटरी में कितने launcher हो जाएगे? 8 launcher हो जाएगे. 2 बैटरी में कितने launcher हो जाएगे? 8 launcher. Simple सा तो मैथ है, कोई बुट बड़ा तो है और यहां 8 launcher मिलिये. अब आपको पता है, कि हर launcher में, यानि हर ट्रक पर, हर launcher में 4 missile है. तो यहाँ पर total कितने launcher है, 8 launcher है, तो missile कितने होगा, 8 चोग को 32 missile होगी, यानि एक regiment है, तो 32 missile है फायर करने के लिए तयार है, एक regiment में, और भारत ऐसा ऐसा 5 गो regiment खरीद रहा है, तो 32 में 5 क्या गुड़ा करेंगे, तो 160 गो missile ready to fire होगी, 160 और हर missile का range 400 km, तो पूरे area को safe कर लेंग खरीद रहा है, अब आप कहेंगे extra क्यों, तो आप बंदूग खरीदते हैं, एगो, अब गोली खरीदते हैं, जादे, तो भारत भी तो launcher खरीदा है, कितना total launcher, 8 गो, तो launcher तो भाई, launcher कर रहा है, total missile जो है, launcher के साथ 160 होग है, missile है, जब वो fire कर देंगे, तो उसके बाद क्या दिकत है, वहाँ पर ट्यूब बदल देंगे, जैसे देखिए, यहाँ समझी, यह आपको पूरी, एक launcher, दो launcher, तीन launcher, चार launcher, यह निए एक बैटरी हो गया, मान के चली यह fire कर दिया, तो खाली हो गया, तो रूस थोड़े जाना होगा, एक हजार हम लोग एक्स्ट्रा लाए यह पूरा सिस्टम, यह S-400 सिस्टम किसी भी दूसरे देश से, अब तक दुनिया में इस से तगड़ा कोई नहीं है, इसकी सबसे बड़ी खासियत क्या है, यह वर्टिकल लॉंच करता है, यहाँ से मिसाइल निकलेगा, अब यह स्वतंतर है किसी भी डिरेक्शन में जाने क पड़ेगा, तो सबसे बहला ड्रॉबएक इसका यह हो जाता है, भारत को यह जो मिला है, यह सबसे लेटेश्ट वर्जन मिला है, S-400 लेटेश्ट वर्जन भारत को मिला है, जबकि चाइना को भी रूस ने S-400 दिया है, लेकिन S-400 चाइना के पास नहीं है, पैसा लिया गय तकि मिध्प की नहीं दे सकते है, तो रूस जो उसे S-400 दिया है, तो पैसा लिया है S-400 का, आब मिधविय मिधिया है, S-300 ही मिधविया है, तो उसकी मिध्वियों की चंता 300 km है, हम लोग चंता 400 km क्यूआ हैं हम लोग जो है, MTCR के हैं है, दूसरा, उसका दोजरवला मॉड आया है S500, तो S500 को सामील होते होते 230 आजाएगा, तो उतना देर तक वेट तो कोई करेगा ने, इसकी मारक चमता और खतरनाख हो जाएगी, तो हम लोग अभी एकदम latest version पर चल रहे हैं लोग, अब समझते हैं ध्यान से आगे से कि भारत, ये S400 है, ये long range वाला है, भारत की planning क् हमें छोटे drone से बचने के लिए, iron drone type का rocket चाहिए, ये सस्ते होते हैं, धाक से मारकी गिरा देते हैं, छोटे drone वगरा के लिए, और medium दूरी के लिए हमारा आकास हई है, और 100 किलो मीटर से 300 किलो मीटर के लिए बराक 8 मिसाइल है, और 300 से 400 किलो मीटर के लिए S400 है, अब हम लो पूरी तरह से safe हो जाते हैं, लेकिन अमेरिका का कहना है कि रुस से, रुस चोगी अमेरिका के मामले में हरत छेप करता हैं, इसलिए अमेरिका ने परतिबन लगाया कास्टा नियम के तहत, कास्टा के तहत, अमेरिका का कहना है कि कोई वी देस अगर रुस से S400 मिसाइल खर का पाएंगे हमारे पास दोर लॉजिक है पहिला यह चब चोमू सब बकलोलवा पकिस्तनिया यह आय दीन खुलियाम धम की मंत्री यह बैल आई बीना बरस के लिए जहां कराई से यह यह बैला क्या कहता है कि हम भारत पर परमाडू बं मार सकते हैं और इसका स्टेटमेंट सु कुरी दुनिया को कहने के लिए अमेरिका को इस पेसली कहने के लिए कि यह हमारे पास S-400 की सक जरूआत है वरना यह सब कईयों लूंगी पहिंके आएगा सब मार के बरमाडू बं चल जाएगा समया पर इन लोगों को यह वारत से हम लोग के पास प्लस पॉइंट है दूसर अमेरिका के लिए भी दिक्कत क्या है अमेरिका चाइना को रोकना चाहता है और दचडी चीन सागर में चाइना को रोकने वाला भारत को अगर छोड़ देंगे तो कोई नहीं बचता है क्योंकि रूस और चाइना तो भाई दोनों अमेरिका के खिलाफ रहता है तो भारत को ह चाइना के दुसमन को मजबूत किया जाए, तो चाइना का सबसे तगड़ा दुसमन भारत है, जो इससे लड़ सकता है, तो इसलिए भारत पर ये लोग परतिवन नहीं लगाएंगे, इसके उपर लगा दी हैं, और वैसे भी भारत की अब जो विदेश नीती हैं, उस तरह की नहीं रहा गई, अब भारत को छोड़कर आप कालपना नहीं कर सकते हैं, हम लोग 1970-90 का दसक चला गया, जब भारत को कोई धमकी दे के चला जाता था, अब हम लोग इतनी बड़े एकोनोमी बन चुके हैं, कि आभी हमको इगनोर करके आप नहीं रह सकते हैं, अब आप S-400 क कोई भी जहाज इंडिया में नहीं घुस पाएगा, जहां कहीं लूप होल होगा, वो भारत को पता है कि यह हमारे राडार में नहीं आ रहा है, वहाँ पाइलेट वहाँ पर जहाज लगा दिया जागा, राफेल, सुखोई, मिराज, मिक-29, दुनिया वर के जहाज हैं सब, तो हम लोग एर के मैटर पर पूरी तरह से अब लगभग आप कह सकते हैं कि सेक्योर हो गया है, एक बात और ही कि इस किताब को तयार करने के चकर में इतने दिन से काफी लंबा गया वीडियो के लिए, तो आप देखे होंगे, इस किताब में महनत क्या-क्या था, ये 30 सालों का टोटल साइंस का कोश्चन है, 15,000 से जादे इसमें कोश्चन सामिल किया गया है, और ये 1990 से 2021 तक जितने एक्जाम हुए है, उन सारे एक्जाम में जितने भी फिजिक्स, केमेश्टी, बायलोजी और इन्वार्मेंट से जितने कोश्चन पूछे गया है, 15,000 को रखा गया ये unique book है, इसको हम समझाते हैं, क्योंकि जब हम लोग पढ़ रहे थे तो एक तरह की समस्या फिस किया थे, जैसे इसमें chapter wise question है, तो एक physics का chapter है, unit and dimension, मातरक है, तो पहले क्या होता थे किताबों में, कि unit and dimension chapter हो गया, अब जितने exam में question पूछे हैं, वो सारा वहाँ दे देता ये SSC में पूछा, ये railway में पूछा, ये NDA में पूछा, अब जो railway की तेयारी कर रहा है, वो क्यों देखने जाएगे, कि NDA में क्या पूछा, एक common होना चाहिए नहीं है, तो हम यहाँ पे chapter wise भी सजा दिये हैं, और exam wise भी सजा दिये हैं, अब देखिए, ये chapter का नाम में मात तरक हो गया यहाँ पर, अब इसमें exam में, कि state level में कौन-कौन सा question पूछा था, तो अभी आप पढ़िएगा, तो इसमें केवल state level का, आगे लिखा भी है, हर्याना state level में क्या था, राजस्थान में, भिहार में, हरत रखा, तो इस वाले हिस्सा में, unit and dimension chapter से केवल state level का पूछता है, अब यह exam, यह chapter अभी वही चल रहा है, लेकिन बदल गया है, हाँ, railway में यह पूछेगा, with date और timing के साथ भी है, आप इसको मिला भी सकते हैं, आगे बढ़ेंगे, तो यहाँ लिखा है, SSC में किस टाइप का question पूछा है, तो आपको parallel ही पता भी चलेगा, अभी चेप्टर एक ही है यहाँ पर, इसमें SSC में क्या पूछ दिया है, फिर NDA Air Force में क्या पूछ रहा है, तो यह exam चेप्टर वाइज भी है, और अलग-अलग exam के लिए अलग-अलग केटर्राइज किया गया है, ताकि लड़कों को दिक्कत नहीं होगा, दूसरी एक और problem हम लो अगर नीचे देते थे तो एक problem आता था, लड़का धकने के जक्कर में उसको देख लेता था, फिर उसको अच्छे से रिवीजन नहीं हो पाता था, अभी यहाँ है कि इसका प्राइस के चक्कर में, देखिए, अभी कोईले की सौटेज थी, इसके लिए काई सारी चीजे मह ही हो गी थी, तो पेपर भी काफी महगा हो गया था, इस बार भी हम लोग पूरी कोशिस की है, कम से कम रखने की, 616 पेज की किताब है, 15,000 कोश्चन 1990 से लेके 2021 तक का, यह 15,000 कोश्चन 30 सालों के 180 रुपे में आपको मिल जाएगी, अगर आप दूर दराज के नहीं है, में, 180C में, इजली आपको अबेलेबल मिल जाएगा, यह किताबे, अपका हर जगा भेज दियागा इस किताब को, आप जितना जल्दी ले लेंगे, वरना सौट हो जाएगा तो फिर दिक्कत हो जागा, आई होप आप सब समझ गया होगे, मिलेंगे नेक्स क्लास में, जैहि है उजड़ किता जाएगे, जैहिए उड़ को, एप इजड़ के वरेंगे, आपको जितना जाएगा जाएगा, यह जाएगा आपको जो जाएगा मिलेंगे,